Spiders are arachnids which belongs to phylum Arthropoda. Arthropoda invertebrate का सबसे बड़ा फाइलम है और इसके अंदर जो इंसेक्ट्स हैं वो सबसे ज़्यादा तादाद के अंदर हैं। अरेक्निड्स के अंदर ऐसे ऑर्गेनिज्म शामिल हैं जिनके फोर पेयर्स ऑफ लेग्स होते हैं। इनका जो सेफेलोथोरेक्स और इंसेक्ट का अगर हम देखें तो इंसेक्ट्स की बॉडी को हम तीन हिस्सों में तकसीम करते हैं, हेड, थोरेक्स और एब्डोमेन, जबकि इनका जो हेड और थोरेक्स है वो मिल के सेफेलोथोरेक्स बनाते हैं और दूसरा पार्ट इनका एब्डोमेन है। spiders को हम तीन मेजर कैटेगरीज के अंदर डिवाइड करते हैं। एक ग्राउंड रनर्स। ग्राउंड रनर्स ऐसे spiders हैं जो अपना ज़्यादा वक्त ज़मीन पर गुजारते हैं। ये बहुत रेयर होता है कि ये प्लांट्स के अपर पार्ट्स तक जाएं। ये सॉइल पर रहते हैं, सॉइल क्रिविसेस के अंदर छुप के रहते हैं या फिर जो ऑर्गेनिक मैटर मौजूद होता है ज़मीन के ऊपर वहाँ पे हाइड कर कर अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं। जबकि जो स्टॉकर्स हैं ये एक्टिव spiders होते हैं। They constantly move from top to the bottom of the plant. ये प्रे का पीछा करने के लिए पौधे के मुख्तलिफ पार्ट्स तक चले जाते हैं। जबकि जो तीसरी टाइप है वो वेब बिल्डर्स हैं। ये ऐसे spiders हैं जो जाला बनाते हैं। इनको सिट एंड वेट प्रीडेटर्स भी कहते हैं। ये आमतौर पर अपना वेब बनाकर वहां पर इंतजार करते हैं कि प्रे इनके वेब के अंदर आए और फिर ये उसके ऊपर अटैक करें। Spiders they are considered best bio control agent और इनको मॉडल ऑर्गेनिज्म के तौर पर यूज किया जाता है रिसर्च स्टडीज के अंदर। उसके अलावा जो स्पाइडर का सिल्क है, it has wide range of applications in the medicine. और इसी तरीके से जो स्पाइडर का वैनम है, ऑल्दो कि कुछ spiders का जो वैनम है वो हाईली टॉक्सिक है जो कि डेथ का सबब भी बन सकता है, लेकिन जो मेजॉरिटी ऑफ spiders हैं इनका जो वैनम है इनके अंदर स्पेसिफिक पेप्टाइड्स होते हैं जिनको बहुत सारी जो डिजीजेज हैं उसकी ट्रीटमेंट के लिए इस्तेमाल किया जाता है। एग्रीकल्चर के अंदर ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं क्योंकि ये बायो कंट्रोल एजेंट्स हैं। ये ऐसे इंसेक्ट्स के ऊपर फीड करते हैं जो कि हमारी क्रॉप्स को डैमेज करते हैं। आमतौर पर जो spiders हैं ये कार्निवोरस हैं। कार्निवोरस का मतलब ये है ये गोश्त खोर हैं, ये हमारे पौधे को कोई नुकसान नहीं पहुंचाते क्योंकि ये हर्बीवोरस नहीं है। इस वजह से ये जो सॉफ्ट बॉडीड इंसेक्ट्स हैं, ख़ास तौर पर ऐसे इंसेक्ट्स जो कि हमारी क्रॉप को डैमेज करते हैं, ये उनके ऊपर फीड करते हैं। क्योंकि ये इंपॉर्टेंट बायो कंट्रोल एजेंट्स हैं, इस वजह से रिसर्चर्स का ये ख्याल है कि इनको हम इंसेक्टिसाइड के मुतबादल के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी जो spiders हैं, क्योंकि ये नेचुरली मौजूद होते हैं हमारे एग्रो इकोसिस्टम्स के अंदर, हम ऐसी प्रैक्टिसेस कर सकते हैं, हम spiders की जो पॉपुलेशन है उसको नेचुरल तरीके से फील्ड के अंदर बढ़ा सकते हैं ताकि ये नुकसानदेह कीड़ों के ऊपर फीड करें और जो पेस्टिसाइड का इस्तेमाल है वो कम से कम हो। बहुत सारे कंट्रीज़ के अंदर जो spiders हैं उनको रिलीज किया जाता है फील्ड्स के अंदर, ख़ास तौर पर जब पेस्ट आउटब्रेक हो जाए, जब पेस्ट का अटैक बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो फिर spiders या उनके एग्स को रिलीज किया जाता है। ये जो spiders हैं जब एग से इनकी हैचिंग होती है तो ये इन पेस्ट के ऊपर फीड करते हैं और क्रॉप को नुकसान से बचाते हैं। इनके अंदर बहुत सारी क्वालिटीज़ हैं, इन क्वालिटीज़ के ऊपर इनको एक्सीलेंट बायो कंट्रोल एजेंट कहा जाता है। ये बड़ी तेज़ी से फील्ड के अंदर अपनी पॉपुलेशन को बढ़ाते हैं और ये अनफेवरेबल कंडीशंस के अंदर भी सर्वाइव कर सकते हैं और ख़ास तौर पर अगर इनको काफ़ी अरसे तक फूड ना भी मिले, क्योंकि फील्ड के अंदर प्रे हर वक्त मौजूद नहीं होती, तो बगैर प्रे खाए ये फील्ड के अंदर जिंदा रह सकते हैं। ये एक्सीलेंट सर्वाइवर्स हैं under the condition of food shortage. तो बहुत सारे spiders जो हैं इनको बहुत सारे कंट्रीज के अंदर पेस्ट मैनेजमेंट स्ट्रेटेजी, जो कि हम आईपीएम के अंदर यूज करते हैं, इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट, तो इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट का पार्ट्स बनाकर इस्तेमाल किया जाता है। बहुत सारे स्पाइडर ऐसे हैं जिनको पेस्टिसाइड के साथ भी इस्तेमाल किया जा सकता है। ऐसे पेस्टिसाइड की सिलेक्शन की जाती है जो इनके लिए नुकसानदेह ना हो। तो ये एनिमल फार्मर्स फ्रेंड एनिमल कहलाते हैं क्योंकि ये फार्मर्स के लिए बहुत फायदा देते हैं।